अस्सलाम वालेकुम। हेलो बच्चों, कैसे आप सब? बढ़िया, सब ठीक? तो सुबह ही मैंने एक वीडियो अपलोड किया था जिसमें मैंने आपको कुछ इंपॉर्टेंट टिप्स दिए थे एग्जामिनेशन के बारे में, लेकिन जो ही मेरे मुझे पेपर पे नज़र पड़ी तो मैंने सोचा क्यों ना जो पिछले साल पेपर आया है उसकी EXPLANATION आपको दूं। तो सिंस आज आपका लास्ट लास्ट डे था, okay my dear, I am I am very sorry, I am very sorry कि आज हमारा लास्ट डे है, लेकिन इंशाल्लाह इंशाल्लाह लास्ट डे तो नहीं होगा, आपका साथ हमेशा मेरे साथ है बेटा, आप कहीं नहीं जा रहे हो। फिफ्थ सेमेस्टर, सिक्स्थ सेमेस्टर, उसके बाद पीजी, उसके बाद पीएम, तो बिल्कुल आप हमेशा मेरे साथ ही हो। तो चलते हैं बेटा, without wasting your important time and precious time, I am going to explain the PREVIOUS YEAR PAPER। मेरे पास पेपर जो है वो एक्चुअली 2018 का है, मेरे पास 2019 का भी है। तो कल संडे इंशाल्लाह, तो कल आपके साथ और एक आ, पेपर हम शेयर करेंगे। तो आज फ़िलहाल पेपर एक मेरे पास आया है, तो चलते हैं स्टार्ट करते हैं। मुझे लगता है कि सभी के पास ये पेपर होगा इंशाल्लाह, तो जिसके पास नहीं है तो वो इन पॉइंट्स को ध्यान रखे। ओके, तो हम स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, <clears throat> देखते हैं कितना पेपर हमने आप वी हैव ऑलरेडी डन माशाल्लाह, सब कुछ मतलब हमने किया है। देखते हैं क्या क्या मतलब पूछा गया है पेपर में। तो पहला क्वेश्चन है, Bhagwan Sahi committee suggested that teachers are trained by subject experts of. Okay my dear, ये ऑलरेडी मैंने वीडियो में आपको कहा है कि भगवान साही ने कहा कि जो टीचर्स ट्रेन्ड टीचर्स है वो किस इदारे से होने चाहिए, एनसीईआरटी। तो क्वेश्चन नंबर वन जो है, क्वेश्चन नंबर वन, इसका पहला ही ऑप्शन है ए, एनसीईआरटी, राइट। तो question number two, in which year Kazmi committee was appointed? Oh my god, तो दिस इज वेरी सिंपल। तो काजमी रिपोर्ट, काजमी कमेटी को कब अपॉइंट किया गया था, ये तो आपको पता ही है, इट इज 1950। ओके, तो question number two is clear. Question number third, for the reformation of education system of J and K which committee? तो भाई ये तो पूछने की बात है, रिफॉर्मेशन के लिए again we have a Kazmi committee, we have a Kazmi committee my dear, reformation के लिए, right. Okay, no issue. Who appointed Sharp committee? Sharp committee के द्वारा कौन सा रूलर था हमारे यहाँ? तो it was Maharaja Pratap Singh, right my dear. तो फोर्थ वन जो है it is Pratap Singh, it is Pratap Singh. So nice of you. Maharaja Pratap Singh के द्वारा काजमी शार्प कमेटी को अपॉइंट किया गया था। तो after that which prime minister of J and K appointed Kazmi committee? Okay my dear, ये ऑलरेडी हमने कहा शेख मोहम्मद अब्दुल्ला, ये सॉरी हाँ फारूक अब्दुल्ला तो नहीं, शेख अब्दुल्ला, राइट। तो पहला ही ऑप्शन है शेख अब्दुल्ला, शेख अब्दुल्ला।
Okay. Navodaya Vidyalaya scheme is recommended by Navodaya Vidyalaya school जो है बहुत ही पेस सेटिंग स्कूल है, तो ये रिकमेंडेशन था एनपीई का 1986, right my dear, 1986 pace setting school for secondary education, याद रखना। Navodaya Vidyalaya gifted children, rural areas याद आया? Okay my dear. Scientific and technical education ये तो एनपीई का है। साइंटिफिक एंड टेक्निकल एजुकेशन ये भी किसने दिया है? एनपीई ने दिया है। Question number 7 is clear. And which of the following suggested multipurpose school, very important, multipurpose schools कभी मत भूलना, ये मुडलियार कमीशन ने दिया है। मुडलियार कमीशन का दूसरा नाम जो है that is secondary education commission, secondary education commission. Okay my dear, question number 8 is clear. The initiation ceremony of education during Buddhist period was, okay, it is Pabhaja. Very good, my dear. So Pabhaja is the Pabhaja. Pabhaja is the initiation ceremony. अगर हम वैदिक पीरियड की इनिशिएशन सेरेमनी तो इट इज उपनियाना, लेकिन यहां पे दो है, पबाजा के बाद Upasampada, Upasampada, right, 10 year plus 12 year, that's 22 year education की duration. Wood's dispatch is associated with which year? भाई क्या बात कर रहे हो सर, इट इज 1854 Wood's dispatch, जिसको Magna Carta of Indian education भी कहते हैं, right. Recommendation of Wood's dispatch was the establishment of 3 universities. कहाँ कहाँ पे? कलकत्ता, मद्रास, मुंबई। ये तो लिखने की जरूरत नहीं है भाई, आपको सब याद है। और ये कब मतलब एस्टेब्लिश किए गए थे यूनिवर्सिटीज? 1857। इनका डेट मैंने अलग-अलग दिया है, तो go through my lecture, go through my video, you can easily do that. Okay, now question number 12, first Indian Education Commission is also known as, it is Hunter Commission. No, यहाँ पे किसी ने कोठारी कमीशन दिया भाई, पहला Indian Education Commission, first Indian Education Commission is also known as Hunter Commission. Okay, introduction, question number 13 पे आते हैं। Introduction of craft education was one of the recommendation of, it is Wardha scheme. तो क्वेश्चन नंबर 13 को आपको पता ही है, तो वारदा स्कीम को ही क्राफ्ट स्कीम कहते हैं, क्राफ्ट सेंटर स्कीम कहते हैं। क्वेश्चन नंबर 14 पे चलते हैं। Which commission was called as Magna Carta of English education? आपको पता है Magna Carta is Wood's dispatch, लेकिन यहां पे नन ऑफ द अबो है, तो यहां पे कोई नहीं है। तो Hunter commission, Sargent report, Macaulay minute, none of the above. यहां पे नन ऑफ द अबो आएगा क्योंकि वुड्स डिस्पैच जो है इसी को हम मैग्ना कार्टा कहते हैं। Okay, downward filtration theory is associated with, it is Macaulay's minute. तो जब हम डाउनवर्ड फिल्ट्रेशन थ्योरी जिसको शॉर्ट में डीएफटी भी कहते हैं, तो it is related with Macaulay, it is related with Macaulay. So nice of you. I hope बेटा you are enjoying the class, you are enjoying the paper, very easy, so nice. तो इसी तरीका का पेपर आपको भी आने वाला है। अगर 60 नहीं, अगर 55 नहीं, तो कम से कम तो 50 तो आ ही जाएंगे ना। ओके, तो मैं चाहता हूं आपका टारगेट 60 होना चाहिए, क्योंकि हमने अच्छे से पढ़ा यार, बहुत अच्छे से पढ़ा। तो grant in aid system during British rule was recommended by Wood's Dispatch. Grant in aid, public instruction, right, ये सारे वुड्स डिस्पैच के ही रिकमेंडेशंस है। तो question number 16, grant in aid system was first recommended by Wood's Dispatch, right my dear, Wood's Dispatch, so nice of you. Okay, question number 17, Sharp Committee 1916 stressed the need of adequate educational facilities, especially for Muslim community, right? Sharp Committee basically किस committee को लेकर है? Muslim. Pratap Singh was very much, you know, interested in dealing with the education to the Muslims. चलिए, KG Saidan, KG Khaja Ghulam Saidan Committee suggested upgradation of vocational education, adult education, teacher education. तो it is teacher education is the right option. 18 को teacher education. Kazmi committee was appointed to look at the status of primary education. तो काजमी रिपोर्ट का जो मैंने ऑलरेडी आपको कहा था, मैंने रिकमेंडेशन में आपको बताया था, it was basically the primary education जिसका मेन स्टेटस था लुक आफ्टर करना। In year 1939, which educational committee was appointed? हाँ, guess करो, it is KG Saidan, right? KG Saidan 1939. Okay, बिल्कुल सिंपल है यार। The Commission of 1952-53 has given recommendations for, भाई ये जो 52-53 है ना, 1952 ए 53, भाई ये किसका डेट है? सेकेंडरी एजुकेशन का। तो कॉमन सेंस है, secondary education will give recommendation to secondary education. Secondary Education Commission will give recommendation to the secondary education. Okay, 21 question is clear. Which one of the following commission is called Mudaliar Commission? Again, Mudaliar Commission is also called Secondary Education Commission. तो question number next, most important feature of Wardha scheme, vocational education, work experience, basic education, all of the above. All of the above is the right answer, क्योंकि vocational education पे craft centered, work experience means you know productivity, basic education, fundamental, बुनियादी तालीम, ये सब इसको कहते हैं। The basic scheme of education emphasizes on utilitarian aim, lateral aim, social backwardness, social education. It is utilitarian aim. Okay, that's good.
The Kothari Commission report was published in, publish कब किया गया? 1966। कोठारी कमीशन को भाई किसको याद नहीं होगा, 1966 पब्लिश किया गया। अपॉइंट कब किया गया? 1964 में, और पब्लिश किया गया 1966 में। ओके, चलते हैं जल्दी जल्दी से। The language policy recommended by Kothari Commission, कौन सी लैंग्वेज पर? Three language formula, right my dear, पहला ही ऑप्शन है three language formula. Three language formula भाई इस पे तो अच्छे से हमने वीडियो भी बनाया। इस थ्री लैंग्वेज फार्मूला का मतलब भी क्या है मैंने वो भी आपको समझाया है, वो भी आपको समझाया है कि थ्री लैंग्वेज फार्मूला का मतलब क्या है। चले बेटा नेक्स्ट पर चलते हैं। Educational system of Kashmir follows the scheme of, भाई यहाँ पे भी तो कौन सी स्कीम है? Ten plus two plus three, बिल्कुल ये भी ten plus two plus three. Okay, operation black board, very good. NPE ने कॉन्सेप्ट दिया था प्राइमरी एजुकेशन को लेकर। Operation black board, minimum facilities for the classroom, एक टीचर होना चाहिए, एक क्लासरूम होना चाहिए, एक टीएलएमएस होने चाहिए, and one female teacher is must. तो ये ऑपरेशन ब्लैक बोर्ड का कॉन्सेप्ट किसने दिया? सच सच बोलना, एलिमेंट्री एजुकेशन, ये operation black board is associated with elementary education, secondary education, higher education. It is my dear elementary education, जिसको प्राइमरी एजुकेशन भी कहते हैं, तो elementary education is the right option. Okay, the revision of NPE 1968 was consolidated as, बोलो, Ramamurthy Commission, very good. Revision of NPE is also called Ramamurthy Commission. Okay, NPE 1968, 86 report was submitted during the prime ministership of, अरे यार, it is Rajiv Gandhi. Rajiv Gandhi, अगर हम 68 की बात करेंगे, उसकी मां इंदिरा गांधी ने। Okay, that's good. The main focus of education in ancient was, ancient period में सबसे ज्यादा स्पिरिचुअलिज्म पे ज्यादा जोर देते, तो my dear it is of course it is religion. तो main focus of education in ancient India was religion. Okay, 32 पे चलते हैं। Ancient educational institution was called, ओहो सिंपल गुरुकुल सिस्टम। तो ancient is mean is Vedic period. Vedic period में इंस्टीट्यूशंस को क्या कहा जाता था? गुरुकुल सिस्टम। ये actually home of the teacher होता था। Number next, monasteries imparted religious and secular education. Monastery, देखो वैदिक एजुकेशन में, अ, गुरुकुल सिस्टम था, लेकिन बुद्धिस्ट में मोनास्ट्रीज था। तो मोनास्ट्रीज बेटा ये कहाँ का है? ये बुद्धिज्म का है मोनास्ट्रीज, राइट। चलते चलते चलते, the medium of instruction during the Buddhist period, very simple, Pali. अगर वैदिक आएगा तो संस्कृत, अगर मुस्लिम आएगा तो वहां पे Persian, Arabic and Urdu, generally Persian and Arabic, right. Disciplineship was the characteristic feature of Gurukul system. Gurukul system was highly disciplined, right? वहां पे तो मेन फोकस था डिसिप्लिन का। ओके, तो disciplineship was the characteristic feature of Gurukul system. During the Ancient period of education in India, main stress was given by ancient spiritual development. यहाँ पे फ़िज़िकल भी है, मेंटल भी है, स्पिरिचुअल है, सोशल है। अगर ऑल ऑफ़ द अबव आता तो all of the above was the right answer, but unfortunately there is not all of the above, but यहाँ पे है स्पिरिचुअल डेवलपमेंट। तो एंशिएंट पीरियड में सबसे ज्यादा ज़ोर किस पे दिया जाता था? स्पिरिचुअल डेवलपमेंट पे। तो इस बात को हमेशा याद रखना। चलते बेटा, the pathway to liberation in the Buddhist consist of pathway. तो कितने पाथ्स बोले थे? एट फोल्ड पाथ, जिसको हमने आस्थान मार्ग भी कहा था, एट फोल्ड पाथ, तो that is Buddhism. Noble truths कितने हैं? चार है, ठीक है, okay. Madrasas is related to the period of, मदरसा का कॉन्सेप्ट किन का है? मकतबा and madrasa, that is Muslim period my dear. Orientalist and Occidentalist controversy is associated with, ओहो दैट्स मैकॉले's मिनट। मैकॉले को ही बुलाया गया जिसको बाद में उसने एंड भी की थी कंट्रोवर्सी को, लेकिन उतनी ज्यादा कंट्रोवर्सी एंड टू सम एक्सटेंट उसने उसको मतलब कंट्रोवर्सी को एंड किया था। तो ये ओरिएंटलिस्ट और occident, Orientalist they support Sanskrit, Urdu, Hindi, Arabic, लेकिन जो ऑक्सीडेंटलिस्ट थे they favour English education, right. तो ये किसने कहा था? A single shelf of good European library was worth the whole native literature. It has been said by Lord Macaulay. So these are the forty, forty objectives. सच बोलना कमेंट सेक्शन में जरूर बताएगा कि 40 में से आपको कितने आए। Thank you, may Allah bless you and keep always learning.